क्रिकेट के मैदान में दो प्रेमी जोड़े बन गए एक दूसरे के दुश्मन, आमने सामने हो रहा है मुकाबला। डब्ल्यूपीएल में आरसीबी और डीसी के आमने सामने है पति और पत्नी। विमेंस प्रीमियर लीग में कैसे खेल रहे हैं पति और पत्नी, क्रिकेट प्रेमियों में असमंजस। विमेंस प्रीमियर लीग में प्रेम की अनोखी कथा से हैरान है पूरी दुनिया। जानिए पूरी स्टोरी। जी हाँ, बिल्कुल आप ठीक सुन रहे हैं। यह अनोखी लव स्टोरी भारत में देखने को मिल रही है, वो भी महिला प्रीमियर लीग में, जो पति और पत्नी की है, जिसको जानकर हर क्रिकेट प्रेमी हैरान है कि कैसे महिला क्रिकेट टूर्नामेंट में पति और पत्नी का आमने सामने मुकाबला हो रहा है। हम आपको स्टोरी में बताएँगे कि आखिर वो पति पत्नी कौन है और कैसे महिला क्रिकेट टूर्नामेंट में ये दोनों जोड़ी आमने सामने टक्कर दे रही है। इससे पहले जान लेते हैं विमेंस प्रीमियर लीग में क्या चल रहा है। बता दें कि विमेंस प्रीमियर लीग की शुरुआत बेहद ही शानदार और धमाकेदार अंदाज में हुई। इस लीग के दूसरे मुकाबले में स्मृति मंधाना की रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और मेग लैनिंग की दिल्ली कैपिटल आमने सामने रही। इस मुकाबले में दिल्ली कैपिटल ने आरसीबी को हराकर लीग की पहली जीत हासिल की। इस मैच में दिल्ली कैपिटल के एक खिलाड़ी ने पहले ही मैच में बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज कर लिया। दिल्ली कैपिटल की तेज गेंदबाज तारा नॉरिस ने विमेंस प्रीमियर लीग के दूसरे ही मुकाबले में एक बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। आरसीबी के खिलाफ नॉरिस ने पाँच विकेट लिए। इसी के साथ उन्होंने अपना नाम रिकॉर्ड बुक में दर्ज करा दिया। तारा नॉरिस महिला प्रीमियर लीग में पाँच विकेट लेने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई। तारा ने इस मैच में उनतीस रन देकर पाँच विकेट हासिल किए। तेज गेंदबाज तारा नॉरिस ने आरसीबी के खिलाफ बड़े बड़े बल्लेबाजों को पवेलियन भेजा। नॉरिस ने पहला विकेट एलिस पैरी के रूप में लिया। एलिस इकतीस रन बनाकर खेल रही थी। नॉरिस ने उन्हें क्लीन बोल्ड कर दिया। इसी ओवर में ही उनका दूसरा शिकार बनी दिशा कसत। इसके बाद अगला ओवर लेकर आई तारा ने फिर दो बल्लेबाजों को आउट कर दिया। इस ओवर में उनका शिकार थे ऋचा घोष और कनिका आहूजा। आखिर में उन्होंने आरसीबी के लिए अच्छी बल्लेबाजी कर रही हीथर नाइट को आउट कर दिया। ब्रेबॉर्न स्टेडियम में खेले गए इस मैच में आरसीबी की कप्तान स्मृति मंधाना ने टॉस जीतकर गेंदबाजी का फैसला किया, जो कि बिल्कुल भी टीम के पक्ष में नहीं गया। दिल्ली कैपिटल्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए मेग लैनिंग और शेफाली वर्मा की आतिशी पारियों की बदौलत आरसीबी को 224 रनों का पहाड़ सा लक्ष्य दे दिया। इसके जवाब में आरसीबी आठ विकेट के नुकसान पर एक रन बनाने में ही कामयाब रही। अब बताते हैं पूरा मामला क्या है। महिला प्रीमियर लीग 2023 में एक पति पत्नी की जोड़ी अलग अलग टीमों से खेल रही है। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना। इस कपल की टीम रविवार शाम को आमने सामने थी। ये मैच था दिल्ली कैपिटल और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच, जिसमें मेग लैनिंग की कप्तानी वाली डीसी की टीम भारी पड़ी और उसने 60 रन देकर धमाकेदार जीत हासिल की। दिल्ली ने पहले बैटिंग करते हुए दो विकेट के नुकसान पर 223 रन बनाए। जवाब में बेंगलुरु की टीम आठ विकेट पर एक रनों पर पहुँच सकी। खैर, अब आते हैं मुख्य मुद्दे पर। दरअसल साउथ अफ्रीकी खिलाड़ी डेन वैन निकेर्क और मैरिजाने कैप लेस्बियन है और उन्होंने 2018 में शादी की है। इस समलैंगिक कपल को वुमेन्स प्रीमियर लीग में अलग अलग खेलना पड़ रहा है। डेन वैन निकेर्क को रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने अपनी टीम से जोड़ा है, तो मैरिजाने कैप दिल्ली कैपिटल्स का हिस्सा है। रोचक बात यह है कि पिछले मुकाबले में मैरिजाने कैप को तो प्लेइंग इलेवन में शामिल किया गया था, लेकिन डेन वैन निकेर्क नहीं खेल पाई थी। इस मैच में मैरिजाने कैप ने भी दमदार हाथ दिखाए थे। उन्होंने आखिरी पलों में सत्रह गेंदों में तीन चौके और तीन छक्के उड़ाए थे। वो उनतालीस रन बनाकर नाबाद रही, जबकि दूसरे छोर पर जेमिमा रोड्रिग्स ने पंद्रह गेंदों में तीन चौके की मदद से नाबाद बाईस रन ठोक डाले। इससे पहले कप्तान मेग लैनिंग ने 43 गेंदों में 14 चौके के दम पर बहत्तर रन, वहीं शेफाली वर्मा ने 45 गेंदों में 10 चौके और चार छक्के उड़ाते हुए चौरासी रन ठोक डाले।
इस तरह से दिल्ली कैपिटल ने दो विकेट के नुकसान पर 223 रन बनाए। जवाब में आरसीबी की टीम आठ विकेट पर एक रन बना सकी। उसके लिए कप्तान स्मृति मंधाना ने सबसे अधिक 23 गेंदों में 35, एलिस पेरी ने 19 गेंदों में 31, हीदर नाइट ने 21 गेंदों में 34 रन ठोके। इनके अलावा मिशन शट ने 19 गेंदों में नाबाद 30 रनों की पारी खेली, लेकिन टीम को जीत तक नहीं पहुँचा पाई।